नमस्कार स्वागत जार्खन की फटापट ताजा बड़ी खबरों में पहली बड़ी खबर जारखन के सराइकिला खरसावा से बड़ी खबर है यहां भीसन सड़क हाथसे में आठ मजदुरों की मौत जारखन के सराइकिला खरसावा जीले में गुरवार की सुबध दर्दनाक सड़क हाथसे में आठ मजदुरों की जान चली गई वहीं 12 से अधीक लोग गंभी रूप से घायल हो गए हैं सड़क हाथसे की जानकारी होने पर घायलों को नजदी की होस्पीटल पहुँचाया गया जबकि गंभी घायलों को MGM होस्पीटल रेफर किया गया घटना जीले के खैरबनी गाउं में हुई सभी घायलों का इलाज ज सड़क हाथसे को लेकर मुख्यमंतरी हिमत सुरेण ने जटाया दुख सराइकेला में भीसन सड़क हादसे को लेकर जारगंट के मुक्यमंतरी हिमत सुरेन ने गहरा दुख फ्यक्त किया है घटना के बारे में उन्होंने शोक जताते हुए ट्विट करके लिखा है कि सराइकेला खरसावा में सड़क हादसे में साथ लोगों की मृत्यों की खबर अत्यंत पीडा दायक है जीला परशासन की देख रेख में हादसे में घायल हुए अनिये लोगों का इलाज कराया जा रहा है परमात्मा दिवंगत आत्माओं को शांती परदान कर शोकाकुल परिवार जनों को दुख की घड़ी सहन करने की शक्ती दे जहारखंड के सरकारी बिद्यालेव में 18 जनवरी से शुरू होगी अर्धवारसीक परिक्षा जहारखंड के सरकारी बिद्यालेव में कच्छा एक से साथमी तक के होने वाली अर्धवारसीक एकजाम की तीथी में बदलाओ किया गया है 16 जनवरी से होने वाली थी जहारखन में मनाय जाने वाले टूसू पर्व को देखते हुए जहारखन सीक्षा परियोजना ने एक्जाम डेट में परिवर्थन करते हुए 18 जनवरी से अर्ध वार्सिक परिच्षा लेने का फैसला किया है परिच्षा 18, 19 और 20 जनवरी को ली जाएगी बतादे की कक्षा एक से सात्मी तक अर्ध वार्सिक परिच्षा आगामी 16 से 18 जनवरी तक विद्याले अस्तर पर आयुजित होनी थी 16 जनवरी से जार्खंड में तुसू परोव मनाय जाएगा जार्खंड में नए सीरे से बनेगी नियोजन नीति जार्खंड में दोबारा नियोजन नीति बनाये जाएगी मुख्य सचीव ने निर्देश दिया है कि पुराने नियामवली के अनुसार ही नए नियोजन नीती बनाएं और स्विक्रिती के लिए सरकार को भेजें। गोर तलभय की जहारखन की मौजुदा हेमत सरकार द्वारा बनाई गई नियोजन नीती को जहारखन हाई कोट ने 16 दिसंबर को अस संबेधानिक बताते हुए रद कर दिया। युआओं को मौका मिलेगा। शेत्री भासा की सुजी से हिंदी को हटा कर उर्दू को शामिल किया गया था। यानि पारा सिक्षकों ने नौकरी छोड़ दी और 87 के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। वहीं 13 पारा सिक्षक ऐसे हैं जिन पर आपराधिक मामले धर्ज हैं। बतादे कि जारखंड के 61,000 पारा सिक्षकों में से 53,051 पारा सिक्षक के परमानपत्र का सत्यापन हो गया है। वहीं 8,154 सिक्षकों के परमानपत्र का सत्यापन नहीं हो सका है। जीलों के द्वारा जमा रिपोर्ट के अनुसार पूरे जारखंड में 395 ऐसे पारा सिक्षक हैं जिन पर अलग-अलग कारुनों से कारवाई की गई या इसकी परक्रिया चल रही है। जीलों द्वारा तैयार रिपोर्ट के अनुसार 20 ऐसे सिक्षक हैं जो पिछले एक महिने से बिना आवकाश के विद्याले नहीं आ रहे हैं। जारखंड में 27 IFS अपसरों की ट्रांसफर पोस्टिंग जारखंड सरकार ने वन विभाग में कारेज़त 27 IFS अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग की है। अधिकारियों के अस्थान पर किसी पदाधिकारी का पदस्थापन हो गया है। मुख्य वन संगरक्षन राची के कारेयाले में युकदान देंगे। जारखंड सरकार ने रोजगार उन्मुक सिक्चा परदान करने के लिए जारखंड के 325 ब्लॉक अस्तरिय मौडल बिद्यालेओं में छात्रों को ब्यावसाईक परशिक्षन देने का फैसला किया है। ख़वरों को माने तो कौशल आधारित परसिक्षन पूरे जारखंड के 80 उतकरिष्ट बिद्यालेओं में भी लागू किया जाएगा। इस संबन्द में एक प्रस्ताव तयार किया गया है और माच से जारखंड में राज्य अस्तरिय कारिक्रम में इसे शुरू किया जाएगा। बिग्यप्ति के अनुसार पहल के तहत क्रिसी सुचना प्रद्योगी की सुचना प्रद्योगी की सक्षम सिवाओं परिधान और सिरिंगार और होम फिनिशिंग मीडिया और मनुरंजन परेटन और आतिथिय सोंदर्य और कल्यान बहु कौशल इलेक्ट्रोनिक्स और हाडव परिक्षा संग लोक सेवा आयोग यानि UPSC परिक्षा के लिए आवेदन परक्रिया एक फरवरी 2023 से UPSC.gov.in पर शुरू होगी UPSC परिक्षा की तयारी कर रहे उमिद्वारों को IAS परिक्षा अनुसुची 2023 और परिक्षा पैटर्न पता होना चाहिए UPSC परिक्षा तीन चरणों में आयोजित की जाती है UPSC Prelims, UPSC Men's और UPSC Interview वर्ष 2023 में UPSC Prelims एक्जाम के लिए आवेदन 21 फरवरी 2023 तक जमा करना होगा UPSC Prelims 2023 परिक्षा 28 मई 2023 को आयोजित की जाएगी केंद्र ने 651 जीलों में नए जन आवशदी केंद्र खोलने के प्रस्ताव को दी मंजूरी केंद्र ने 651 जीलों में नए जन आवशदी केंद्र खोलने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है सभी को कम कीमतों पर गुणवता पूर्ण जेनरीक दवाएं उपलप्त कराने के उदेश्य से PMBJP को 2008 में रसायन और उर्वरक मंत्राले के फार्मासिटिकल्स बिभाग द्वारा लौंच किया गया था इस योजना के तहत तेश भर में पहले से ही 9000 से अधिक जन औशदी केंद्र काम कर रहे हैं सरकार ने मार्च 2024 तक जन औशदी केंद्रों की संख्या बढ़ा कर 10,000 करने का लक्ष रखा है PMBJP की उतपाद टोकरी में 1769 दवाएं और 280 सरजीकल उपकरन शामिल है जो सभी परमुक चिकित्सी समयों को कवर करते हैं यह जोजनास्थाई और नियमित कमाई के साथ स्वरोजगार का आउसर परदान करती है देश में कोरोना वाइरस संकर्मन के मिले 197 नए मामले भारत में एक दिन में कोरोना वाइरस संकर्मन के 197 नए मामले सामने आने के बाद देश में अभी तक संकर्मित हुए लोगों की संख्या बढ़कर 4,46,88,583 हो गई है जबकि उपचाराधिन मरीजों की संख्या घटकर 2309 रह गई है केंद्री स्वास्थि मंत्राले की ओर से गुरुबार को सुब आठ बजे जारी ताजा आकडों के अनुसार कोविड-19 से भारत में अभी तक 5,30,727 लोगों की मौत हो चुकी है संकर्मन से मौत के आकडों का पुनर मिलान करते हुए केरल बैश्विक महमारी से जान गवाने वाले मरीजों की सुची में एक नाम और जोड़ा है संकर्मन की दैनीक दर सुनिय दस्वलोव एक सुनिय परतिशत है जबकि सापताहिक संकर्मन दर सुनिय दस्वलोव एक एक परतिशत है ताजा आकडों के अनुसार कोरोना वाइरस संक्रमन के उपचाराधिन मरीजों की संख्या घट कर 2309 रह गई है जो कुल मामलों का सुनिय दस्वलोव सुनिय एक परतिशत है पिछले 24 घंटे में उपचाराधिन मरीजों की संख्या में 33 मामलों की कमी रिकोट ही गई वहीं देश में मरीजों के रीकवर होने की राष्ट ये दर अंठानवेदस वलो आठ सुनिय परतिशत है केंद्री सुरक्षा बलों के सभी कार्मीकों को मिलेगा पुरानी पिंशन योजना का लाब कि आठ हप्तों के भीतर इस संबन में जरूरी निर्देश जारी करें दिल्ली उचनायले ने इस मामले में दाखिल 82 या चिकाओं का निप्टारा करते हुए ये आदेश जारी किया है अदालत के इस फैसले का फाइदा CRPF, BSF, CISF और ITBP समेत सभी केंद्रिय सुरक्षा बलों के कारमीकों को मिलेगा कोट ने अपने आदेश में कहा कि नई पेंशन योजना की अधिसुचना में साप कहा गया था कि वो केंद्रिय सुरक्षा बलों के अलावा सभी के लिए एक जनवरी 2004 से सरकारी नौकरी में भरती सभी लोगों पर लागो होगी भारत सरकारी इन दस देशों में रहने वाले भारतियों को देने जार ही UPI Payment सुविधा भारत जल्दी ही UPI यानि Unified Payment Interface को गलोबली बनाएगा यह पहल फिलहल दस देशों के लिए की जार ही है ऐसा होता है तो इन देशों में रहने वाले भारतियों अपने इंटरनेशनल मॉबाइल नंबर का उप्योग कर UPI से पेमेंट कर सकेंगे यही नहीं इन दस देशों के जिहां NRI यानि परबासी भारतियों अपने भारत के फोर नंबर पर डिपेंट हुए बिना भी ट्रांजेक्शन के लिए UPI सर्विस का उप्योग कर सकते हैं जिन देशों में यह पहल की जा रही है उनमें सिंगापूर, अमेरिका, औस्ट्रेलिया, कनाडा, होंग कॉंग, ओमान, कतर, सौधी अरब, संयुक्त अरब आमिरात और युनाइटेट किंग्डम शामिल है भारतिय, राष्टी भुकतान, निगम के अनुसार, अंतरराष्टी मोबाइल नंबर वाले NRE, NRO जैसे अकाउंट UPI का इस्तिमाल कर लेन देन कर सकेंगे पेमेंट्स कॉर्पोरेशन ने पार्टनर बैंकों को निर्देश जारी कर इसका पालन करने के लिए 30 अपरेल तक का समय दिया है